हेलो फ्रेंज, वेलकम बैक टू मैं चैनल टावरे स्ट्रेंज, मैं अभी हूँ गादियारा में जो एक बहुत ही पॉपुले टूरिस प्लेस है कोलकाता के पास रूपनाराय नदी के किनारे में बसा ये स्मॉल टाउन है हावरा डिस्टिक्ट में विकेंड टूर्स, पिक्निक टूर्स के लिए एक अच्छी जगा है नियर कोलकाता गादियारा में रहने के लिए कुछ होटल्स है उसमें सेज़ जीस होटल में मैंने स्टे किया है उसी के बारे में कुछ इंफोर्मेशन आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी आज हम बाई रोट गादियारा जा रहे है कोलकाता से गादियारा का डिस्टेंस है लगभग 85 किलोमेटर्स नेज 16 बागनान होके हम पहुझ गये है गादियारा राइट साइड में जो नदी है उसका नाम है रूप नरायन आज का वीडियो अगर आपको इंफॉर्मेटिव लगे और पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा I really need your support to grow my channel पहुझ गये हम रूप मंजरी टूरिस लॉज यहाँ लेट साइड पे विजिटर्स पार्किंग आईवर लेवर है अगर कुछ लोग यहाँ पे आके सिर्फ खाना खाना चाते तो उनके लिए आपे पार्किंग आईवर लेवल है में गेट से होटल का डिस्टेंस लगभग 100-300 मीटर्स होगा होटल के बोडर्स के लिए जो पार्किंग एरिया है वो होटल के सामने है हम लोग भी वही जा रहे है काफी बड़ा कमपाउंड है इस होटल का ये है होटल बोडर्स का कार पार्किंग एरिया सामने ही है होटल चलिए अंदर चलता है ये है होटल का रिसेप्शन कम लॉबी एरिया इस होटल में बुकिंग आप वेस बेंगल टूरिजम के वेबसाइट से कर सकते है यहाँ पे होटल का एड्रिस, कॉन्टैक डिटिल्स और बुकिंग करने का वेबसाइट दिया हुआ है जैसे कि हर होटल में ही लगता है यहाँ पे भी आपको रेजिस्टर में एंट्रि करने के बाद आपका गवर्मेंट आईडी काट शो करना पड़ेगा वेल्कम ड्रिंग की एटा? लेवू स्वागोड अच्छा अच्छा, तेंक्यू हमको नीम्बू पानी दिया है अज़ा वेल्कम ड्रिंग केस्टी नीम्बू पानी पीने के बाद अभी हम जा रहे है हमारी रूम की तरफ यहाँ पे टो टल दो फ्लोर से रहने के लिए 201-212 तक जितने भी रूम से वो ऽारे 2nd फ्लोर पे है और 101-112 तक जितने भी रूम से वो सारे 1st फ्लोर पे है इस होटल में लिफ्ट एवलेवल नहीं है हमने यहाँ पे दो AC स्टैंडर डबल बेडिड रूम्स बुक किया है एक रूम का एक दिन का रेंट है 2600 रुपे प्लस GST यहाँ पे वाई-फाई एवलेवल है इस होटल में ड्राइवर्स रूम एवलेवल है पर नाइट चार्ज है 560 रुपे इंक्लोडिंग GST रूम में हम को दो पानी का बॉडल्स और कुछ टॉलिटरी स्कम्प्रिमेंटरी दिया है एक राइटिंग पैट दिया है उसके साथ ही एक पैंसिल और यह शावर जिल है सोप है रूम में दो कप्स दो ग्लासेस और एक किटल भी हैं दो कंप्लिमेंटरी टी किट्स भी दिया है इसमें एक शुगर है, मिल्क है, टी बैग्स है, पेपर नेपकी नोस्टरर है आप लोगों को अभी बात्रूम दिखा देती हो रूम के साथ एक एटाइच्ट बैलकेनी भी है बैलकेनी से लौन और रूपनारा नदी का कुछ ऐसा व्यू मिलता है होटेल पहुच के थोड़ा रेस लिए, फिर फ्रेश होके अभी जा रहे हैं रेस्टरॉन में लंच करने लौन लाइच्ट अर्शों अर्श रखेती है आप चाहे तो यहाँ पे बैट के बाहर का नजारा देखते हुए भी लंच कर सकते हैं यह यहाँ का मेनु कार्ड है आपको खाने का प्राइस दिखा देती हूँ breakfast यहाँ पे complimentary है यह सारे options आपको मिलेंगे breakfast के लिए बहुत ही बड़ा मेनु कार्ड है यह है यहाँ के रेस्ट्राण का टाइमिल्ग्स यह आज का special menu है खाने का टेस्ट हमको average लगा लंच करने के बाद हमने यहाँ पे एक राउंट केरम खेला यहाँ के लॉबी में यह केरम बोर्ड रखा हुआ है आप चाहे तो अब भी अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे केरम का गेम इंजॉय कर सकते है चलिए अभी होटेल के बाहर का कमपाउंड एक्स्प्लोर करके देखते हैं होटेल के सामने ही कुछ वेजिटेबल्स और फ्लावर्स के प्लांस लगाए गए हैं लॉन में एक प्ले एरिया है जहाँ पे कुछ स्विंग्स और सीसाॉज है इस बिल्डिंग में भी रूम्स है रहने के लिए लेकिन अभी बुकिंग एवेलेविल नहीं है आपे क्यूंकि आपे रिनोवेशन का काम चल रहा है यह एक और बिल्डिंग है जहाँ पे अभी रिनोवेशन का काम चल रहा है पहले यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर में चार रूम्स थे अभी उपर एक और फ्लोर बन रहा है होटल के बाहर का जो कमपाउंड है वो बहुत ही बड़ा है लेकिन करेंटली उतना वेल मेंटेन नहीं है होटल के मैनेजमेंट से मेरा यही सजेशन है कि इस कमपाउंड को अगर अच्छे से क्लीन करके थोड़ा प्रापरली मेंटेन करेंगे तो टूरिस्स यहापे थोड़ा टेहल सकते है और उनका स्टेइंग एक्सपीडियन्स भी बहतर हो जाएगा इवनिंग के टाइम पे बोडर्स के लिए होटल की तरफ से ये कल्चरिल प्रोग्राम एरंज किया गया इन आर्टिस्ट्स ने हमको बहुती सुन्दर बिंगॉली फोक सॉंग्स गाके सुनाया तो कैसा लगा आप लोग को आज का ये वीडियो वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा आपके लिए लाइक सिर्थ क्लिक है लेकिन हमारे लिए ये बहुती जादा माहिने रखता है इसलिए मेरे वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं बहुत ही जल्दे एक और नए वीडियो में तब तक मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा बाई बाई फेंस, be happy and take care